प्रैक्टिस करने का प्रैक्टिस सेशन में आपको किस प्रकार से हमारे साथ जुड़ना है तो सबसे पहली बात यह कि आप लोग भी हमारे साथ में लेकर के बैठेंगे और यहां पे आप अपनी तयारी का अनलेसिस करेंगे कि अभी तक जो भी आप लोगों ने चैप्टर्स को कवर अप किया जब उन्दे संबंदित प्रस्न यहां पे आपको देखने को मिलते हैं तो कितना एक्यूरेटली और कितने कम समय में आप द्धार की गुंजाई से आवशकता है क्या अप्रोच होना चाहिए एक्जाम से रिलेटेड यानि कि जब हम एक्जाम हॉल में होंगे तो किसी भी पर्डिकुलर कोश्चन को सॉल्व करने का अप्रोच क्या होना चाहिए इन सभी बातों पर हम लोग यहां पे चर्चा करें रिलेटेड डिसकस् करेंगे और इसके अलावा घर आपके यहां पे देखने को मिलेगा यानि कि जो आपके अग्जाम में आने की संभावना है जिन प्रश्चन की उनको भी हम लोग यहां पे फो आपकी से Beach C क्यों हो जाता है क्योंकि आप लोगों ने अभी तक जो भी त्यारी करी है जिन भी सेशन को आप लोगों ने अभी तक वाच किया जब उन्जे संबंदित प्रस्ण आप यहां पे देखते हैं तो एक्जाम हॉल में आपको क्या अप्रोच होना चाहिए बहले आप स्पीड टे डिटेल में डिसकस किया हुआ है कि कैसे आपके पास मार्क फॉर रिव्यू को अप्शन होता है आप कैसे उसको यूटिलाइज करेंगे यूज करेंगे किसी भी परडिकुलर कोशन पर आपको स्टक्ड हो करके वहीं पर रुकना नहीं है यानि कि अपना टाइम वेस्ट नह आपके साथ में सौरब सर जूड़ेंगे प्रैक्टिस सेशन के माध्यम से तो इन दो के दोनों ही सेशन में आपके लिए जो नंबर्स हैं जो कैलकुलेशन है इनका स्कॉयर है इनका क्यूब है या कितना महत्वपूर्ण हो जाता है इसको भी आप यहां पर देखेंगे और कहीं न कहीं अभी तक जो भी बात आपको सेशन में बताई गई है उन पर आपको अमल करने की कितनी अवशकता है इस चीज़ का भी रिलाइजेशन आपको इस प्रैक्टिस सेशन में होने वाला है तो सबसे इंपॉर्टेंट आप लोग हमारे साथ में कॉपी और पिन लेकर करके बैटेंगे और आपकी कितने प्रशन सही हुए इन पूछे गए 25 प्रशनों में से आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है इसके अलाब अगर मैं बात करूँ जब सबसे पहले मैंने आप लोगों से स्लेबस डिसकस किया था तो वहां पे मैंने आपको दिखा रहा हूं लेकिन आने वाले सेसंस में मैं उन कोश्चन को एक्स्क्लूड करूँगा क्योंकि आपको और भी बहतर तरीके से जो आपके मैस फेकल्टी है वो उन कोश्चन को डिसकस करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन तो आज के सेशन के अगर मैं बात करू चलिए तो यहां पर आपको देखने को मिल रहा हस्त लेक ग्रैफोलोजी हैंड रैटिंग ग्रैफोलोजी तो कहीं न कहीं हस्त लेक से संबंदित जो अध्यन है यहां पर आपको उसकी टर्मिनलोजी देखने को मिल रही और जब हम लोगों ने अनलोगी का अगर बात करें टॉपिक डिसकस किया था तो वहां पर मैंने आप लोगों को वैरियस टाइप की स्टडी के बारे में भी बताया था और बताया था कि आपके पॉइंट आवश्यक हो जाती हैं तो अगर हम बात करें आपके दिये गए विकल्पों की तो सबसे पहला विकल्प आपको देखने क की तीरता का या उसके अलावा जो भी आपके वैरियस रीजन होते हैं उस पर हम लोग कहीं न कहीं क्या इस्टडी करते हैं तो इसलिए अगर आपको यहां पर फूर्ट ओप्सन दिखाई देता तो पॉमोलोजी के साथ में बिल्कुल करेंट कॉम्बिनेशन होता या अगर यहां पर आपको सेस्मोलोजी दिखाई देता है तो और्थक्वेक के साथ में क्या होता है बिल्कुल करेक्ट ओप्शन देखने को मिलता इसके लावा अगर हम बात करें फॉसिल्स की जीवाश्म की तो पेडोलोजी जो आपको यहां पर टर्मलोजी दिया गया है यह आपक शॉल से रिलेटेड स्टड़ी को बोलते हैं शॉइल से रिलेटेड जो स्टड़ी होती है इसको पेडोलोजी बोलते है यानि कि यह भी आपका सुमेलित नहीं है अगर हम बात करें तीसरे विकल्पर की तो बतार்त के बारे में किसमे अद्ध्यन करते हैं तो पधा check के बार और यहां पर आपको और नितो लॉजी जो लिखा हुआ दिखाई दे रहा है इसके उपर हम लोगों ने अल्रेडी डिसक्शन किया हुआ है कुशन को मिल रहा है यहां पर बोला जा रहा है नीचे चार शब्द दिये गहां जिन्में से किसी संदर में एक समान है उस असंगत करें究 तो आपको यहाँ पर आसंगत सब्द को क्या करना है पहचानना है दिये कि अगर हम विकल्पों की बात करें तो यहाँ आपको दिखाई दे रहा है रायपूर इसके लाव आपको मुंबई एहमदाबाद और राची तो इन अगर आप सभी के सभी सिटीज पर गौर करेंगे तो यहाँ पर रायपूर क्या है आपका सीजी की कैपिटल है मुंबई के अगर हम बात करें तो कैपिटल आफ महरास्टरा है इसके लाव अगर हम एहमदाबाद की बात करें तो इहमदाबाद आपका गुजराद की कैपिटल नहीं है बलकि क्या है सब उसे बड़ी सिटी है अगर हम बात करें एहमदाबाद की गुजराद की capital की बात करें तो क्या हो जाएगा गांधी नगर हो जाएगा और इसके लावा जो आपको चौथा विकल्प देखने को मिल रहा है रांची रांची आपका जहरखंड की क्या है capital है यानि कि अगर हम एहमदाबाद को छोड़ दें तो बाकी के तीन आपके क्या है capital cities है different states के और यहाँ पर अला कि जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका एहमदाबाद क्यों कि यह capital city नहीं तो यहाँ पर भी आपका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा option number C अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा इन दिये गए विकल्पों से संबंदित कुछ additional information की जो कि आपको exam में देखने को मिल सकती है जैसे कि अगर हम बात करें logical sequence of words की तो logical sequence of words में हम लोगों ने question discuss किया था जहाँ पे आपको map के according क्या अलग अलग cities की positions दी गई थी और उसके according आपको क्या करना था top to bottom के sequence में arrange करना था इसी प्रकार area wise भी आपको questions देखने को मिल सकते है यानि कि अलग अलग state के आपको नाम दे दिया जाएगा और area wise उनको sequence में arrange करना हो सकता है या population के based भर भी आपको arrangement देखने को मिल सकता है तो area wise अगर हम states की बात करें तो 5 states में देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो आपको देखने को मिल जाएगा राजस्तान राजस्तान के बाद आपको मिल जाएगा मध्धिपरदेश MP इसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा महरास्ता इसके बाद अगर हम बात करें तो UP और इसके बाद अगर हम बात करें तो गुजरात जबकि गुजरात की अगर हम बात करें population wise तो गुजरात आपको population wise नवे नंबर का राजी है इसके लावा गुजरात से संबंदित कुछ और महत्रपूर्ण जानकारी के अगर हम बात करें तो सबसे लंबी समुद्री सीमा या कोस्ट लाइन साजहा करने वाला राजी भी क्या है गुजराते ध्यान दीजे मैं यहाँ पर यूनियन टेरिटरी की बात नहीं कर रहा हूँ जब यूनियन टेरिटरी के हम बात करें तो उसमें आपका अंडमान और निकोबार आपका आईलेंड आजाएगा मिल सकता है क्लियर चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रशन की अगला प्रशन यहाँ पर आपको ब्लड रिलेशन पर बेस्ट देखने को मिल रहा है वो भी कोड़ेट फॉर्म ऑफ ब्लड रिलेशन तो यहाँ पर अप्रोच हमारा वही होगा हमें क्या करना है पहले दी गई जानकारी में सबसे पहले जब कभी भी हम रिजनिंग में कोड़ेट फॉर्म ऑफ कोशन की बात करते हैं तो सबसे पहले यहाँ देखते हैं कि फर्स्ट परसन का रिलेशन सेकंड परसन के संबंद में दिया गया है तो यहाँ पर आप क्लियरली दे सकते हैं ए प्लस बी मीन् सब्सक्राइब करें तो यहां पर देखने को मिल रहा है और अगर हम डॉलर की बात करें तो दोलर का मतलब यहां पर आपको देखने को मिल रहा है मदर ना heel глаз को बाच करें अगर हम प्रशन की यहादि यह गया क्वेशन की देन मीच आफ इस पॉलिग स्टेय्मेंट इस इन यानि कि दिये गए equation में कौन सा statement जो आपके चार विकल्पों में दिया गया है वो क्या है incorrect है यानि कि गलत है तो यहां कि अगर हम equation की बात करें तो देखिए सबसे पहले यहां पे plus यहीं पर लिख दे रहा हूं समझने का प्रयास करेंगे या फिर अलग से लिख देता हूं ताकि आपको यहां पर समझने में कटिना ही ना हो य है, Z है, H है, C है, D है, और S है, यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको प्लस, यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपको पर्सेंटेज, यहाँ पे आपको मिल रहा है डॉलर और अगें यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है प्लस, तो देखे, आपका अप्रोच क्या होन अची इस question के लिए within second कैसे question को बनाएंगे आपको केवल दी गई जानकारी को पढ़ना है note down भी नहीं करना इस प्रकार से क्यों कि यहां पर आपको एक यही प्रस्ण देखने को मिल रहा है आगे आप move on करके देख लेंगे कि और यहां पर इस particular की बात करें तो यहां पर father dollar की बात करें तो यहां पर mother और plus की बात करें तो यहां पर husband केवल आपको इतना सा यहां पर काम कर लेना है और लिखने की व्यावर्शक्ता नहीं दिएगा equation में ही आप इसको directly क्या कर सकते हैं समझ सकते हैं पहले के अगर हम बात करें तो बोला है जैड इस दा maternal grandfather of C यानि की जैड क्या होना ची जेंडर क्लियर होना ची तो dollar के अगर हम बात करें तो dollar का percentage की अगर हम बात करें तो percentage का मतलब होगे आप father यानि की होगे इनका पिता होगे और पिता की हो गई माता यानि की क्या हो जाएंगी दादी हो जाएंगी पहला ही आपका option जो है क्या हो जाएगा correct answer हो जाएगा क्यों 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 कि बोला गया which of the following statement is incorrect हमें incorrect पहचानना था तो यहाँ पर हम बात करें Z के relation की C के साथ तो Z क्या है C की दादी है ना की ना नी है clear देखिए यह तो हो गई बात पूरा proper कैसे solve करना है बाकी के options को भी यहाँ पर आप कैसे check कर सकते हैं माल लेते हैं यह आपको चौथा option दिखाई देता तो तो बाकी के options को भी आपको check कर दिया गया husband और dollar का मतलब दिया गया mother यानि कि husband की mother क्या होती है सास होती ही बिल्कुल correct है out is the son of y, y का पुत्र है, तो y और h कि अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो यहाँ पे percentage तो percentage का मतलब फादर अनकी इनका gender क्या है mail है यहाँ पे आपको दिया गया है dollar, dollar का मतलब यानि कि यह क्या है इनकी माता है और माता कि अगर अगर हम बात करें तो plus के बाद यहाँ पर आपको देखने को बिलो husband या नहीं माता का कौन है यह husband है तो अब्यस सी बात है आज क्या हो जाएगा y का पुत्र हो जाएगा clear तो इस प्रकार से आप डारेक्ट ही यहाँ पर options को चेक कर सकते थे, आपको structure सिर्फ इसलिए बताया कि आपको जो approach है, question को हल करने का वो क्या होना चाहिए, अगर in case आपको question में difficulty आती ही, तो आप structure बनाएंगे, otherwise ठीक ठाक number of questions के अगर आप practice किये हुए है, तो आपको structure बनाने की कोई आप शकता नहीं, आप directly question को हल करेंगे, जि यहां पर बताना है number of triangles, और बिल्कुल basic सा question है, इस से आसान question आपको देखने को नहीं मिल सकता अभी के time में, यहां पर अगर हम बात करें number of triangles की तो देखिए, इस structure में हमें पता है कितने triangle बनेंगे, तीन बनेंगे, इस structure में भी हमें पता है कितने triangle बनेंगे, तीन बनेंगे 12 यानि कि आप क्लियरली देख सकते हैं आ पर 3 यहांस हो गये देखने को मिले यानि कि अगर हम प्राइब को बंते हुए दिखाई ए रहा है यानि कि आप पर राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रस्चन के लिए थोड़ा सा concept की भी बात कर लेते हैं कि किस प्रकार से निकालना था हमें हम क्या करते थे हमें पता है कि इस structure में कितने number of triangles है तो हमें पता है दो भागों में divide है ठीक है तो तीन का double 6 होगे लेकिन इस इस से भी हमें कितने मिल जाएंगे तीन मिल जाएंगे यानि कि हो गए 12 तो इससे आसान question आज की rate में आपको देखने को नहीं मिल सकता अगर हम बात करें counting of figures की बात कर लेते हैं अगले question की जो कि आपका missing number पर based question है तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि numbers को देख करके square, cube, prime number इस परकार के जो भी numbers आपके बनते हैं अब जरूरी नहीं कि वह आपका क्या हो एक perfect square हो एक perfect cube हो उसमें कुछ जूडा हुआ हो सकता है कुछ घटाया हुआ हो सकता है तो इस परकार के numbers को भी देख करके आपको क्या करन है पहचानना है कि कितने के square के आसपास के number है कितने के cube के आसपास के number है और इस पर बेस्ट आपको various questions exam में देखने को मिलेंगे इस particular question के अगर हम बात करें तो already यहाँ पर आपको तीन क्या दिखाई दे रहें perfect square दिखाई दे रहें यानि कि यह 5 का square होता है यह आपका 8 का square ह होता है और यह 9 का square होता है जब कि हम बात करें इन दो numbers की तो already यहाँ पर आप देख सकते हैं 23 और 18 का difference पांच का है और उसी का हमने क्या कर दिया square यानि कि 38 में जब हम 9 का difference लेंगे तो यहाँ पर जो हमारे पास विकल्प है एक विकल्प क्या हो सकता था एक विकल्प हो सकत है हमारे पास 29 तो 47 होता तो 47 भी यहाँ पर एक answer हो सकता था लेकिन ध्यान यह देना है कि यहाँ पर आपको बाकी के दो number से दिखाई दे रहे हैं उनमें जो उपर वाला number है वो क्या है बड़ा number है नीचे वाला number क्या है छोटा number है तो इन के सखर इन दोनों विकल्पों के स साथ हमें यहां पे combination देखने को मिलता तो जो हमारी priority होती वो किसके साथ में जाती वो 29 के साथ में priority हमारी बनती क्यों क्योंकि जो उपर वाला नंबर है यानि मिड्रो वाला गरम बात करें जो नंबर वो क्या है कि बड़ा नंबर है तो answer यहां पे आपका हो जाएगा 29 यानि कि option नंबर A हलाकि यहां पे आपको 47 देखने को नहीं मिल रहा है clear चलिए बात कर लेते हैं अगले question की mathematical operation की तो mathematical operation मैंने आपको priority order बताया है priority order last while equals to को पहले priority देना है point में आने वाली value division के sign को use करके priority नहीं देना है तो इस अधार पर अगर हम बात करें तो पहले के दो option तो हमारे क्या हो जाते है hold पर चले जाते हैं वही ठीक है बात कर लेंगे हम लोग यहां पर तीसरे और चौथे विकल्प की तो तीसरे विकल्प की अगर हम बात करें तो divided by का sign हमें second number पर दिखाई दे रहा है यानि कि 138 divided by 23 तो 138 divided by 23 के अगर हम बात करें तो आप clearly देख सकते हैं आप 6 times में यह क्या होगा divisible होगा यानि कि value आपको मिल जाएगा यहां पर कितनी 6 है इसके बाल अगर हम बात करें तो यहां पर आपको multiplication का sign दिखाई नहीं दे रहा है यहां कि हम लोग rule कौन सा follow करते हैं board mask का rule follow करते हैं तो यहां पर value मिल जाएगी आपको 6 plus यहां पर मिल जाएगा आपको 68 और यहां पर आपको मिल जाएगा माइनस का 54 और इक्वेशन बिल्कुल करेक्ट होती हुँ दिखाई दे रही तो क्लेरली दे सकते हैं priority order के according आपने question को बनाया और कम से कम समय में आपका question यहां पर हल होता हुँ आपको दिखाई दे रहा है बात करेंगे अगले question की अगले question की बात अगर हम करें तो सीरीज में मैंने आपको इस particular type के questions के बारे में काफी सारे questions मैंने already solve कराया थे तो सबसे पहले जो हमारा approach को क्या करेंगे number of elements को count करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पन्दरा, सोला, सतरा, ठारा, उन्निस, बीज, एकिस, बाइस, टेश, चौबिस number of elements होगे 24 यानि कि या तो 6-6 के 4 groups में इसको divide करेंगे या तो 4-4 के 6 groups में इसको divide करेंगे अब यहां पर हम बात करें, element कौन-कौन से देखने को मिल रहे हैं, तो Q मिल रहा है, A मिल रहा है, D मिल रहा है, R मिल रहा है, K मिल रहा है, और P मिल रहा है, यानि कि 6 elements तो यहां पर हमें देखने को तो यहां पे हम क्या करेंगे, R को fill करेंगे, इसी परकार पहला element आपको Q दिखाई जारा, तो यहां पे Q को fill करेंगे, दूसरा element की बात करें, तो K दिखाई जारा, तो यहां पे K को fill करेंगे, सेकंड लास्ट element की अगर हम बात करें, तो second last element हमें P दिखाई जारा, तो हम यहा तो KPQR के साथ में आपके पास यहाँ पर तीन भी कल्प है KPQR इसके बात की अगर हम बात करें तो DAP तो लास्ट में आपको देखने को मिलना चाहिए DAP KPQR DAP यानि कि option नमर ए क्या हो जाएगा तो अगर हम बात करें पहले ही session में आपको इस प्रकार के logics के बारे मैंने बताया है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं crow और यहाँ पर नमर आप देख रहे हैं 64 तो मैंने कहा जब हम बात करेंगे reasoning की especially हम reasoning की भी बात करें जैसे कि यहाँ पर 64 perfect square 25 क्या है perfect square है और option के अगर हम बात करें तो option में आपको perfect square के तोर पर 216 भी दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो 4 का जो cube होता है वो क्या होता है 60, 4 होता है, 5 का cube होता है, 125 चार क्या है ऐए तो प्रुफेक्ट क्यूब आगेन आपको perfect क्यूब देखने को मिला तो यह किसका क्यूब होता है तो यह 5-ống का क्यूब लिया तो सकतेомिट कि तो हो सकता तहां यहां पे आपको उसका हमने नमबर का क्या कर दिया, यहाँ नमबर ऐमने नमबर स्कॉराइट कर दिया, तो इस प्रकार के भी लाजिक आपको देखने को मिल सकता है, इन सभी प्रकार के लाजिक कु मैंने अलqualडी स्कॉस्स या कवर अप किया हुआ है, यहाँ पे हम बात कर लेंगे पूछे गए प्रस्ट यानि की पैरेट की तो पैरेट में नमबर अफ लेटर कितने एच्छे तो 6 के क्यूब की अगर हम बात के तो कितना होता है 216 यानि की option number B के हो जाएगा right answer हो जाएगा बात कर लेते हैं अगले question के अगले question के अगले question के अगर हम बात करें तो नैसेंट और यंग यानि कि यहाँ पे आपको synonyms दिखाई दे रहें तो अगर हम बात करें एगजेंट की तो यहाँ पे आपको जो इसके लिए answer हो जाएगा वो बनेगा बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले question की अगले question की बात करें तो यहाँ पे आपको चार pair of numbers दिए गए ठीक है जिन में से आपको क्या करना एक odd pair को चुनना है तो अगर हम बात करें इन दिए गए numbers की तो सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है 178 और 308 तो सबसे पहले हमारा अप्रोच क्या होने चाहिए एक्जाम के point of view से समझीए कुछ भी logic लगाने से पहले सबसे पहले हम क्या करेंगे difference पे काम करेंगे जैसे कि मैंने कहा series पर based question हो या इस पर कार के pair से संब पुरा-पुरा difference नहीं निकालना हम क्या करेंगे unit digit के base पे हमकर मार्क कर सकते हो जैसे कि यहाँ पर देख सकते है आपको difference देखने को मिल रहा है, इतने में भी आप क्या कर सकते हैं, आपको पूरा हल करने के वशकता नहीं है, तो unit digit भी बहुत काम की चीज है, आप अपना समय बचा सकते हैं, चलिए, बात करेंगे, अगले पूछेगे प्रस्न की, अगला प्रस्न आपका paper cutting and folding पर बेज़ ज दूर में, तो इस प्रकार से आपका यहां पर एक ही विकल्प बसता हुआ दिखाई दे रहा है, नहीं कि A B eliminate हो गया, C B eliminate हो गया और D B eliminate हो गया, अंसर कर जाएक option number B, देख करके चुटकियों में हल करेंगे और आगे बढ़ेंगे, चलिए, बात कर लेते हैं, अगले प्रस् U N T R Y, एक तो यह कि direct आपको place value पता होनी चीए, दूसरा यह कि जो approach है हमारा वो क्या होने चीए, question को हल करने के लिए, जब question का logic हमें ना समाज में आए, तो तो इस प्रकार से आपको लिखना है, given word और उसका code, code की बात करेंगे, तो B O W K X L और F clear, तो place value के term में मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, place value मैं लिख नहीं रहा हूँ, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं logic की, तो C से B अगर देख रहा हो, तो minus 1 यहाँ पे आपको कोई भी अंतर दिखाई नहीं दे रहा, जबकि यहाँ पे हम बात करें तो plus का 2 होता हुआ और यहाँ पे difference आपका कहीं जादा बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानि कि लगभग 19 का difference बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो यह प्रॉपर logic बनता हुआ यहाँ पे हमें नहीं दे रहा है, अपोजिट लेटर के term में भी अगर आप देखेंगे तो C का पोजिट होता ह X और उसके बाद आप minus करेंगे या plus करेंगे तब जाकर कि आपको B मिलेगा, O का opposite होता है, L प्लस 3 करेंगे तो मिल जागा, तो यहाँ पे भी एक valid logic बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, और जब इस परकार हमें valid logic बनता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, तो हम बात करत है, तो N की place value होती है 14, यहाँ पर हम K की बात करेंगे तो K की place value होती है 11, यानि कि अगर हम N और K की बात करेंगे तो minus 3 का यहाँ पे अंतर आपको देखने को मिल रहा है, यानि कि हो सकता है minus 3 के आसपास का logic हो, या फिर N का opposite letter क्या होता है, M होता है, और M में अगर हम क्या कर दें, minus 2 कर दें, तो भी हमें K मिल जागा, यानि कि opposite letter के आसपास का logic भी हो सकता है within pattern, जब हम दो भागों में वाजित कर लेते हैं, तो first half का interchange second half में हो सकता है, दो तरीके मैंने बता है, first half का interchange first half में हो सकता है, एक तरीके से, ठीक है, चलिए, अब अगर हम first half का interchange second half में करते ह हैं, और यहां पर logic की अगर हम बात करें, तो यहां पर आपको minus का 3 होता हुआ दिखाई दे रहा है, जब कि हम बात करें, C से अगर हम F जाते हैं, तो plus का 3 हो जाएगा, O से अगर हम L जाते हैं, तो minus का 3 हो जाएगा, U से हम X जाते हैं, तो plus का क्या हो जाएगा, 3 हो जाएग यहां पर N से क्या आए, माइनस 3, अगें देखिए Y से B, प्लस 3, R से O, माइनस 3, और T से W, प्लस 3, तो इस प्रकार आपको यहां पर एक valid logic दिखाई दे रहा है, और अगर हम बात करें यहां पर pattern की, तो pattern किस प्रकार से बनाना है, वह भी आपको यहां पर बनता हुआ दिखा command है, तो direct क्या करोगे, अगर question में फस्ते हो तो, इस प्रकार से given word, उसके code, और अगर command नहीं है, तो यहां पर आप इसका जो place value है, वह लिखना बिलकुल नहीं भूलेंगे, और अगर question में फिर भी struggle कर रहे हैं, तो उस question को mark for review करके आगे बढ़ जाएंगे, यह नहीं कि कसम खा लेते हैं, मैंने बताया ना, कि कसम नहीं खाना है, कि आज या तो हम रहेंगे, या तो प्रशन रहेगा, क्या करोगे, mark for review करके आगे बढ़ जाओगे, चलो, बात कर लेते हैं, अगले question की, जो कि आपका purely maths पर based question है, और SSC के, जो अगर हम बात करें, CGL की, तो यह प्रस के जो प्रसन होंगे, वो आपके maths expert, यानि कि सौरप सरी आपको solve कराने वाले हैं, तो यहाँ पर अगर हम बात करें, in a training camp, three types of games, hockey, cricket and badminton were taught, 14% of the total students received cricket training, यानि कि total की अगर हम बात करें, तो होते हैं, कितने 100%, 100% में से 14% ने किसकी training ली, तो 14% ने ली cricket की training, बच गये, कितने बच गये, आपके यहाँ पे 86, अब 86% कि अगर हम बात करें, तो बोला है, of the total student received cricket training, ठीक है, 22% of the remaining, यानि कि हम remaining 86% में से क्या करेंगे, 22% निकालेंगे, receive training for hockey, और इसमें से अगर हम 22% की बात करें, तो इसका 22% कितना हो जाएगा, 8.6, multiplied by 2 करोगे, तो यहाँ पे value मिल 20, and again हमें क्या करना होगा, यहाँ पे, 1.72, क्या करना होगा, add करना होगा, तो value कि अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे कितनी आ जाएगी, तो यह value आ जाएगी, यहाँ पे, 298 और 1, यानि कि 18.92 यह value आपकी बन गई, अब 86%, जो 86 कि अगर हम बात करें, इसमें से अगर हम 18.92 को क्या कर दें, निकाल दें तो, तो यहाँ पे आपसे बोला गया है, half of the remaining students, अब जो remaining students यहाँ पे बचे हुए हैं, तो अगर हम 86 में से सीधे-सीधे 19 को यहाँ पे minus करके, 0.08 क्या कर देंगे, add कर देंगे, तो 86 में से अगर हम 20 घटाते हैं, तो मिल जाएगा हमें कितन 66, 66 में हम क्या करेंगे, एक, add करेंगे, तो हो जाएगा 67, यानि कि यहाँ पे जो value बनेगी, वो बनेगी 67.08, अब इसका भी हम क्या करेंगे, 2 parts में divide करेंगे, तो इसको भी अगर हम 2 parts में divide करेंगे, तो value कितनी बन जाएगी, तो यह value बनेगी हमारी यहाँ पे, 326, यह भी हो जाएगा, आपका 326.54, अब इसमें से हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएगा आपका 3, 33.54, अब आगे हैं, अगर हम बात करें, question की, तो question में बोला जा रहा है, what percent of the student did not receive training in any of the three games, कितने percent student है, जो किसी ने, जिनोंने किसी भी particular game में, इन तीनों में से किसी भी game में participate नहीं किया, तो 67.08 में से जब हम 33.54 को क्या करेंगे, subtract करेंगे, या घटाएंगे, तो value कितनी मिल जाएगी, तो value हमें मिलेगी, यहाँ पे, 8 में से 4 जाएगा, तो 4, और 4 के साथ में आपको एक ही विकल्प यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा, तो आप इसको as answer mark करके आगे बढ़ सकते थे, ठीक है, पूरा calculation आपको करने के अवशकता नहीं थी, calculation कि अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे 10 में से 5 जाएगा, तो यह value हो जाएगी, 5, यहाँ पे हो जाएगा, 6 में से 3 जाएगा, तो हो जाएगा, 3 और 6 में से 3 जाएगा, तो हो जाएगा, 33.54 आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इस पूछे गए प्रश्न के लिए चली तो सबसे पहले 100% था 100% में से 14% निकाल दी तो बचा हमारे पास 86% इसका हमें निकालना था कितना 22% 22% की वैल्यू आगी आपकी 18.92 फिर उसके बाद आपको बोला गए जो रिमेनिंग है तो रिमेनिंग आमाउंट जो आपका जो रिमेनिंग परसेंटेज वैल्यू आपकी बची वो बची 67.08 इसमें से भी हाफ इसमें से हाफ जो इस्टुडे प्रश्नकी अगले आदि मैं प्रश्नकी बात करों तो अगेन आपको और वन आउट पर बेश्ट कोश्चन देखने को मिल रहा है यानि कि यहां पर सीधे-सीधे बात कर लेते हैं place value की तो 20 से हो जारा, 25, 25 से हो जारा, 30, और यहां पर अगर हम बात करें तो 4009, यानि कि सम्में 5 का अंतर, 26 से हो जारा, 5, 5, 4, 10, 10, 10, 11, यानि कि या तो A answer बनेगा या तो B answer बनेगा आठ से 13, 5 13 से 5, 18, 18 से 5, 20 यानि कि answer क्या हो जाएगा आपका option number B कैसे किया हम लोगों ने place value के basis पे place value बहुत important हो जाता है आपके exam के point of view से जो कि आपको याद होना must है अगर आप exam में appear होने जा रहे हैं place value square cubes इन चीज़ों पे आपका command होना must है बात करेंगे अगले प्रश्न की अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो logical when diagram पर based आपका question है महिला, सास और ग्रहणी तो अगर हम बात करें सास हो या ग्रहणी हो सबसे पहली priority तो क्या है कि वह महिला होगी तो यानि कि अगर हम इस प्रकार बात करें तो आपके जो दो विकल्प है वो क्या हो जाएंगे, eliminate हो जाएंगे यानि कि option number A और option number D क्या हो जाएंगे eliminate हो जाएंगे बचे अपने पास दो विकल्प, इन दो विकल्पों कि अगर हम बात करें तो जो सास है वह भी ग्रहणी हो सकती है और जो ग्रहणी है वह भी सास हो सकती है तो इस प्रकार जो correct answer बनेगा वो बनेगा आपका option number C बात करेंगे यहाँ पे अगले प्रस्ण की dice पर based काफी आसान सा प्रस्ण है यहाँ पे अगर हम बात करें तो पूचा है वह अक्षर चुने जो J अक्षर वाले फलक के विप्रीत फलक पर आएगा तो यहाँ पे अगर हम common element की बात करें तो common element E मिल गया E से clockwise गया तो I आगया यहाँ पे इसे clockwise गया तो J आगया तो J के opposite क्या हो जाएगा I आजाएगा यानि कि answer हो जाएगा यहाँ पे option number C देख करके चुटकियों में आप इस प्रस्ण का उत्तर दे सकते थे चलिए बात करेंगे यहाँ पे अगले प्रस्ण की अगला प्रस्ण आपका डिक्ष्णरी ओर्डर पर बेस्ट कोस्चन है तो यहाँ पर हम सिक्वेंस की बात करेंगे तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा टी ए एम ए यानि कि सबसे पहले मिलेगा फोर फिर मिलेगा आपको फाइव अब यह option cancel यह option cancel यानि कि सभी में आपको फोर फाइव यहाँ पर देखने को मिल रहा है प्रॉपर सिक्वेंस के अगर हम बात करें तो बचे हुए जो words है तो टी ए आर वाले बाद में आएगे सबसे पहला आगा टी एम वाला अब अगर हम बात करें तो T.E.R. के साथ में जाओगो तो T.E.R. M.I.N.A T.E.R. T. नार यहाँ कि सभसे पहला आजाएगा 1 फिर आजाएगा 2 फिर आजाएगा 6 यहाँ कि proper अगर सिक्वेंस की बात करें तो 4, 5, 3, 1, 2, 6 4 5 3 1 2 6 के साथ में आप जाएंगे option number 1 क्या हो जाएगा राइट answer हो जाएगा पूछे गए प्रस्न के लिए बात कर लेते अगले question की जो कि आपका based है किस पर दरपन प्रती बिम पर तो अगर हम दरपन प्रती बिम की बात करें तो हमें पता है कि sequence क्या हो जाता है change हो जाता है यानि कि जो आपका left most element है वो क्या हो जाएगा right most element हो जाएगा लेकिन यहाँ पर आपको water image बनता हुआ दिखाई दे रहा फोर का तो यह option हो जाएगा आपका eliminate इसके लावाद जहां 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 आपको water image बनता हुआ दिखाई दे किसी element का जैसे option number C में आपको G का water image और proper य यह भी नहीं कह सकते कि इसका water image यानि कि mirror के बाद इसको reverse किया गया यहां पे भी आप देख सकते हैं पी का क्या बनता हुआ दिखाई देर आपको mirror के बाद reverse किया गया image यानि कि यह भी क्या हो जाएगा eliminate हो जाएगा इस प्रकार answer बनेगा आपका option number B water image mirror image का session अगर आपने नहीं देखा तो पहले आप session जा करके जरूर देखें फिर आप समझ पाएंगे कि इस प्रकार से हम कैसे आसानी से options को eliminate कर पाएंगे चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रस्ण की अगला प्रस्ण आपका number series पर based है number series में मैंने आपको बता है कि difference का कितना important होता है साथ ही साथ साथ ही हम various logics पे भी बात करते हैं यानि कि अगर हम बात करें किसी number का square किसी number का cube इस प्रकार के difference आपको देखने को मिल रहे है कब आपको multiple होता हुआ number दिखाई देगा यानि कि almost जो भी आपके questions exam में आने की probability है हर प्रकार के प्रस्ण को हम लोगों ने discuss किया हुआ है यहाँ पर हम बात करें तो 27 और 30 के बीच में 3 का अंतर 30 और 37 के बीच में 7 का अंतर 37 और 50 के बीच में 13 का अंतर यहाँ पर हम ले लेंगे X का अंतर यहाँ पर हम ले लेंगे Y का अंतर X प्लस Y की value कि अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिला कितना 48 तो double difference पर हम को बनाने का यहाँ पर हम बात कर 12 ने कि बात करें और 10 result का उंतर लेने के बाद में वैल्व 48 बने लिय में बनेगी तो दूसरे लॉजिक पर करें कि विचारlier तो तेरा और आट की बात करें तो हो जाएगा 21 21 और दस की बात करें तो हो जाएगा 31 यानि कि यहां पर आपको इनका सम 52 बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है अब हम क्या करेंगे दूसरे लॉजिक पर यहां पर विचार करेंगे पर दूसरा लॉजिक क्या हो सकता था इन numbers पर थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे गवर करेंगे इन numbers कि अगर हम बात करें तीन के बाद 7 आपको देखने को मिल रहा है यानि कि जितने भी number आपको अंतर में दिखाई दे रहे हैं सभी के सभी number कैसे हैं तो यह सबी के सबी नंबर क्या है प्राइम नंबर है यानि कि 3 के बाद अगला प्राइम नंबर मिलता है 5 तो इसको हम लोगों ने छोड़ दिया हम लोगों ने कंसीडर किया किसको 7 को साथ के बाद अगला प्राइम नंबर मिलता है 11, इसको हम लोगों ने छोड़ दिया हम लोगों ने consider किया किसको 13 को 13 के बाद अगला प्राइम नंबर हो जाएगा 17, 17 को हमें छोड़ना है किसको consider करेंगे 19 को और इस प्रकार 50 प्लस 19 करेंगे तो यहाँ पर एक विकल्प हमे 69 बनता हुआ दिखाई दे रहा है इसी प्रकार 19 के बाद अगर हम बात करें आने वाले प्राइम नंबर तो आ जाएगा यहाँ पर 23 और 23 को हम लोग क्या करेंगे skip करेंगे तो 23 के बाद आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर 29 यानि कि 29 प्लस 19 को जब आप जोड़ोगे तो X प्लस Y का अंतर आपको यहाँ पर 48 क्लिरली बनता हुआ दिखाई देगा यानि कि यह लॉजिक आपका क्या है बिल्कुल वैलिड लॉजिक बनता हुआ दिखाई दे रहा है बात कर लेंगे यहाँ पर अगले प्रस्ण की करना है प्लेस वैलिए आपको याद होनी चाहिए अप्रोच की बात करते को 21 से जार सत्रा माइनस चार सत्रा से जार नौ माइनस चार नौ से जाएंगे माइनस चार करके तो कितना मिलेगा पांच यानि कि सब में अगर हम option B को छोड़ दें तो आपको E देखने को मिल रहा है यहाँ पर दोको 20 से जाओगे 4 तो 24 24 चार गए तो 28 अब दो से 4 गए तो 6 6 से 4 जाओगे तो 10 आपको देखने को मिलेगा J यानि कि option number C क्या हो जागा right answer हो जागा बाकी को exam में बनाने मत लगना अप्रोच यही ह संबंध 752 and 346 में देखने को मिल रहा है इन विकल्पों में से किस विकल्प में आपको इसी प्रकार का संबंध देखने को मिल रहा है यहां में बताना है तो अगर हम बात करें 7 और 52 की तो 7 का square होता है कितना 49 square plus 3 कर सकते हैं और यहाँ पे भी अगर आप ध्यान ने तो जो भी आपको विकल्प देखने को मिल रहेगा हम option number A को छोड़ दें तो 4 का square करोगे 16 plus 3, 8 का square करोगे 64 plus 3, 6 का square करोगे 36 plus 3, 36 plus 3, 36 आपको देखने को मिल रहा है इसके बाद अगर हम बात करे 346 की तो मैंने कहा कि आपको number देख करके समझ आना चाहिए और पूरे session में मैं यही समझा रहा हूँ और जो भी आपके topics हम लोगों ने cover करें तो वहाँ पे जिन भी topics में इन चीजों का use है इस पे हमने क्या किया है focus किया है इस पे हम लोगों ने जोर दिया है तो यहां पर आप clearly दे सकते हैं अगर हम 7 के cube की बात करें तो कितना होता है 343, 343, 20 तक के cubes मैंने आप लोगों कहा है कम से कम याद होनी जी कोई 8 का cube पूछे तो कितना है 512, 9 का तो 729 बिलकुल आपके tank पे होना चीए ठीक है 20 तक के cube, 12 का पूछे, 17, 28, 13 का पूछे, 27, 97, किसी भी number का 20 के, अगर हम बात करें 20 तक के number क cube अगर exam में देखने को मिलता है बिलकुल आपको मिलेगा भी तो at least इन numbers पे आपका command होना चाहिए तो इस प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे पांच का cube, 125, plus 3, लेकिन यहाँ पे आपको 5 के square में देखने को नहीं मिला था, plus 3, इसलिए यह option होगे आपका eliminate चार के cube की बात करें तो 64, plus 3 देखने को नहीं मिला, आट के cube की बात करें तो 512, plus 3, यानिका option number C क्या हो जागा, right answer हो जागा 6 की cube की बात करें तो 216, plus 3, तो 219 होता तब यह आपको combination बनता इस प्रकार से, clear, answer क्या हो जागा, option number C बात कर लेते हैं अगले, प्रस्ण की अगले हम प्रस्ण की बात करें, 5 गुले, 3, plus 1, 4 गुले, 3, plus 1, यानिका यहाँ पर अगर हम बात करें तो 6 गुले, 3, plus 1, काफी आसान सा question तो option number D की हो जागा, right answer हो जागा, पूछे गए प्रस्ण के लिए चलिए, figure पर based series, काफी important हो जाती है, और कई बार आप क्या करते हैं, ऐसे questions में फस्ते हैं, तो इसमें मैंने आपको बताया है कि rotation, direction and distance के base पर मैंने आपको rotation जब वहाँ पर पढ़ाया था, तो figure series में कैसे rotation को हम लोग utilize करेंगे, rotation और shifting, दो ही बातों पर यहाँ पर यहाँ प पर करकार से आपको change होता हुँ, पहली चीज़ तो क्या हो रहा, element आपका shift हो रहा, यानि कि corner से corner पर चलाया, फिर corner से corner पर आया, यानि कि अगले option में कहाँ एगा, इस corner से corner पर आपका element shift हो कर क्या आएगा, यानि कि option number a क्या हो जाएगा, eliminate हो जाएगा, इस सवाल अगर हम element क बात करें, तो यहां से shift हो करके, यहां पर आगया, इस corner पर, फिर इस corner से shift हो करके, इस corner पर आगया, यानि कि अगले में आपको इस corner से shift हो करके, इस corner पर दिखाई देगा, तो इस परकार यहां पर कोई भी option eliminate नहीं कर सकते हैं, फिलहाल, दूसरी चीज़ यहां पर यहां प को आप्शन नमबर सी भी यहां पर जाता है यह तो हो गई केवल शिफ्टिंग की बात शिफ्टिंग की बैसिस पर अभी भी आपके दो विकल्प बच गए अब इन दो विकल्पों के अगर हम बात के तो रोटेशन को यहां पर समझना हमारे लिए क्या हो जाएगा इम्पॉर्टेंट हो जाएगा रोटेशन को यदि हम समझे तो ध्यान दीजिए यह जो आकरती है आपकी इस आकरती में आपको clearly यहाँ पे 90 degree anti clockwise का rotation होता हुँ दिखाई देगा यानि कि 90 degree anti clockwise rotation के बाद यह इस परकार से आपको बनती हुँ दिखाई देगी again यहाँ से 90 degree का rotation आपको clockwise direction में देखने को मिला यानि कि यहाँ पे finally आपको क्या देखने को मिलेगा 90 degree का rotation clockwise direction में यानि कि यहाँ पे जो उत्तर हो जाएगा बचे हुए हमारे पास दो विकलपों में से B और D के अगर हम बात करें तो वो हो जाएगा आपका यहाँ पे option number B option number B will be the right answer तो इसको आप इस परकार से rotation के सहायता से भी बना सकते हैं आपको प्रस्ण में कठिनाई होती है तो दोनों ही प्रकार के एक तो shifting है changing element है और सबसे पहले क्या करना आपको options को eliminate करना नहीं बनता है तब आप क्या करेंगे इन बातों पे समय अपना देंगे otherwise आप direct क्या करेंगे answer mark करके चलेंगे चाहे फिर हम बात करें mirror image water image की एक एक element को नहीं देखना है केवल option को क्या करना eliminate करना जो बच जाएगा वही आपको क्या होगा answer हो जाएगा बात कर लेते हैं अगले प्रस्ण की embedded figure embedded figure की बात करें तो थोड़ा complicated सा आपको आकरती यहाँ पे दिखाई दे रही है लेकिन अगर हम इस figure की बात करें इन दिए गए options में आपको क्या करना है डूंड़ना है तो square की बात करें तो इस परकार से square आपको सबसे important ध्यान यह देना है कि आकरती को घुमाना नहीं है और इसके उपर मैंने discussion किया हुआ है lecture में तो यहाँ पे square तो हमें दिख जा रहा है लेकिन square में से इस परकार का सकते हैं eliminate यहां पर हम square की बात करें तो हम इस वाले square को भी consider कर सकते हैं और इससे बड़े वाले square को भी consider कर सकते हैं और दोनों में ही हमें इस परकार से line जाती हुई दिखाई देरी जो की अगले square में मिल रही है ना कि उसके corner पे but mid of the square इस परकार से यानि कि option number B क्या हो परकी के विकलपों को हमें चेक करने क्या वह शक्ता नहीं है यही हो जाएगा हमारा smart तरीका की कैसे हम अपना समय बचाएंगे ठीक है चलिए last question के अगर हम बात कर तो last question आपको यहाँ पर syllogism पर based question देखने को मिल रहा है तो फटा फट से यहाँ पर question आपके पास दोनों ही modes में अवेलेबल है Hindi as well as English ठीक है चलो हिंदी में हम question को क्या करते हैं आप सॉल्व करते हैं बोला सभी कालीन क्या है कंबल है तो structure बना लेते है यह होगी आपका कालीन और कालीन क्या है कंबल है सभी कंबल तकिया है सभी कंबल क्या है तकिया है और आगे बोला है कुछ कंबल क्या है फ्रेम है कुछ कंबल क्या है फ्रेम है तो इस प्रकार से आपका बन जाएगा structure बात करेंगे आप हम लोग conclusion की तो बोला सभी तकिया का तो यह आपका कान्ड से का केस्स बनेगा सिलॉक्स के लेक्षर में मैंने इन सभी बातों को डिसकस किया हूए बात करेंगे बढ़े सरकल से चोटे सरकल की और सम का जो आपका करेंगे वो क्या होजाईगा हो जाए है third one की अगर हम बात करें तो सभी कालीन क्या है फ्रेम है तो पूरे के पूरे कालीन यहाँ पे आपको फ्रेम बनते हुए दिखाई नहीं दे रहें not even आपको some part भी यहाँ पे कालीन का फ्रेम होता हुआ दिखाई नहीं दे रहें उसकी क्या है संभावना है possibility है तो इस प्रकार अगर हम बात करें उत्तर की तो हो जाएगा केवल निसकर्स दो क्या करता है अनुसरण करता है तो यह हो गए आपके पूरे 25 के 25 प्रश्न अब इन 25 प्रश्नों में आपके कितने प्रश्न सही हुए comment box में comment करके जरूर बताए exam का जो level है वो भी आपको समझ में आ चुका होगा हला कि मैंने आप लोगों को already paper को solve करने के लिए session में भी बताया है कि आप लोग paper को क्या करेंगे solve करेंगे और paper से जुड़े हुए जो भी आपकी समस्याएं है उसको हम लोग telegram group पे discuss भी करते हैं यानि कि आपके comment जहां भी आप फसते हैं उसको हम लोग discuss भी करते हैं लेकिन अभी भी समय है जो बच्चे इन सारी प्रक्रियाओं को follow नहीं कर रहे हैं यानि कि आपका mock test हो गया previous year paper ह हो गए या अभी तक आपने पूरे के पूरे sessions को complete नहीं किया हुआ है या आपके पास short notes का compilation नहीं है या आपने अपने handwritten notes नहीं बनाए तो अभी इन सब चीजों के लिए तो नहीं कहूंगा कि आप handwritten notes बनाई है लेकिन इन चीजों के जो महत हुआ है वो आपको कब समझ मे आता है last moment कि अगर आपके पास यह सभी चीज़े available होती तो जो आपका revision कर सकते हैं exam hall में जाने से पहले दूसरी बात यह कि जब आप मौक में फसते हैं कहीं पर किसी particular topics related question में फसते हैं तो जो आपका short notes है वो आपके लिए काफी helpful हो जाता है ऐसे situation में ठीक है तो इसके बाद भी जैसे कि मैंने कहा कि अभी CGL है CGL के बाद CHSL पर बेस्ट भी previous year question paper को हम लोग हल करेंगे और साथी साथ हम लोग model paper पे भी यहां पे lectures deliver करने वाले हैं तो आपको हमारे साथ हर एक session को attend करना है और साथी साथ copy और pen ले करके जुड़ना है और बताना है कि आपको पूछे गए प्रश्णों में से आपके कितने प्रश्ण यहां पे सही हुए तो आज के लिए इतना ही मिलते हम लोग next session में थैंक यू